कि गी है हेलो डोस्तो आज का हमारा टोपिक है लिन यृतयक्वrist स्टेटमेंट से पहले हम लोग यह देखेंगे कि लिन निट्व गोस्टेटमेंट कब आये ठी है मतलब यह स्रकार का स्वीक डोकुमेंट यह कब आया धा और त। इस पेदां आपको पता है जब सेकेंड वर्ड वर्ड स्टार्ट हुआ था तो इंडियन लेडर्स ने अपने अपने स्तर पर सवतंतरता के प्रियास तेज कर दिये थे यह वह दो गुरुप में बंटे वह थे एक उगरवादी गुरुप था और उदारवादी गुरुप था पहाचंद्र वोस और उदारवादी में महत्मा गांदी शीता राम रमिया ज्वारलान नहरू एटेसी तो सेकेंड वर्ड वर्ड के अंदर जो ब्रिटिस गोर्मेंट थी वह चाहती थी कि इंडियन सोल्जर्स इस वर्ड में पार्टिक्सपेट करें तो इसलिए उस त्इर्पूरह इवेशन होता है और सुबऄ इस सो नचल में तरीपूरह ओ 59 में तुर्फ में सक्क्रतारीं से उपरीचत है औरwarming성이 38 के तौभरहक्तीton में सुभाचंद्र को बॉस प्रेजिडन्ट पंते हैं और और उस के प्रेजिडेंट बनने के बाद उनका स्पीच उनका काम करने का तरिका देख करके गांदी जी और सुभाशंदर बोस के बीस में मतबेद हो जाता है और उसके बाद त्रीपूरी में जब 1949 में दुबारा दिवेशन होता है तो कॉंग्रिस का दुबारा धेक्स बनान तुमसेटीट थे वह थे सिता राम रमया इस त्रीके से बाद में सुभाशंदर बोस्त्याग पतर दे देते हैं और सिता राम रमया कॉंग्रेसके अधेक्स बन जाते हैं यहीं से लिनली तो स्टैट्मेंट की पड़ती है क्योंकि सरकार का प्रियास का है राखकार चाहती ह कि इंडियन फोर्सेज हैं वो इस वोर में पार्टिस्पेट करें तो इसमें जो गौवर्मेंट अपना पक्स रखती है तो गौवर्मेंट ने एक बात कही कि हम सिर्फ ये जानते हैं कि जो ये यूद है वो भेद बाव पर अधारती यूद है और हम लोग इसका सिर्फ विरोध कर रहे हैं तो इसके लिए इंडियन फोर्सेज को और इंडियन लीडर्स को हमारा स्पोर्ट करना चाहिए तो उन लोगों ने देखो क्या तरीका अपना आया उन्होंने क्या किया मुस्लिम लीड और दैसी रियास्ते जो थी उनके राजाओं को बढ़गाना सुरू कर दिया और उनको कॉंग्रेस के खिलाब बोलना के लिए बोला गया बोला गया कि आप लोग इस तरीके का महल अपने लोगों से कहिए कि कॉंग्रेस जो कर रही है वो गलत कर र और यह जो स्टेटमेंट है यह 17 अक्टुबर 1949 को आई थी तो इसमें जो सबसे पहली बात थी वह यह दी गोवर्मेंट ने यह का कि हम लोग सिर्फ इस वहर का इसलिए विरोध कर रहे हैं क्योंकि डिस्क्रीमिनेशन पर बैस्ट है फासिजम और अदर पावर्स का उस इंकार कर दिया यह इसका पहले बात यहांनि पहला जो स्टेटमेंट था वह यह था कि हम सिर्फ डिस्क्रीमिनेशन का पोज कर रहे हैं और दूसरी बात इन्हों नहीं कि अगर जुरूरत पड़ी अगर जुरूरत पड़ जाती है तो हम लोग एक एडवाईजरी कमेटी ब इंकार कर दिया और जो एक बात इन्होंने बोली वह मैंने आपको श्राट में बतादी थी इन्होंने कहा कि हम इस वोर्ड़ का अपोज क्यों कर रहे हैं और जो अलग-अलग पावर्स जो अलग-अलग आईडियोलोजी अलग-अलग रिलिजिजन और अलग-अलग बेस पे ग्रूप से उन सब को एक मंस पे लाया जाएगा और उनसे पूछा जाएगा कि वह इंडियन रूलिंग एक 1935 में किस तरीके का अमेंडमेंट किया जाए और किस तरीके के ने प्रोविजन्स दाला जाए तो इसमें इन्हों नहीं है का कि जो अलग-अलग communities हैं अलग-अलग parties हैं उनके हितों को represent करने वाली सारी powers को एक table पर लाया जाएगा और उनसे इस बात पर discussion किया जाएगा कि Indian ruling act 1935 में किस तरीके का amendment किया जाए और इसमें ने provisions क्या डाला जाए इससे जादा कहने से इन्होंने इंकार कर दिया तो यह जो तीन बाते हैं यह लिन ले थी वह statement था मतलब कि government की statement थी यह थैंक्यू और इस lecture का PDF में ने नीचे दे दिया है वहां से